तो अगर मैं क्या करता हूँ इस question में important काम करता हूँ यहापर मैं मैं बोलता हूँ कि let's say beta plus gamma minus alpha minus delta इसको मैंने बोला equal to x है फिर है मेरे पास में gamma plus alpha minus beta minus delta यह कहा है let's see इसमें बोलता हूँ equal to y है और फिर last में है alpha plus beta minus gamma minus delta इसमें बोलता हूँ equal to z है तो मेरा determinant क्या हो गया? determinant हो जाएगा let's see मैंने इसे जान किया था कि मैं अपने determinant को simplified form में लिख सकूँ होती हो जाएगा x rest power 4 x square and 1 ऐसी क्या होगा? ऐसे जाएगा मेरे पास में x whatever यहां पाएगा y rest power 4 y rest power 4 फिर जाएगा y square 1 और फिर जाएगा y rest power 4 x square 1 तो यह में पास में value आ जाएगी ठीक है? अब मैं इस determinant में row transformation apply करता हूँ y rest power 4 फिर जाएगा y rest power 4 minus z rest power 4 और फिर जाएगा z rest power 4 और यहां कहाएगा 1 minus 1 is 0 ओके और फिर जाएगी यहां पे 1 ओके यहां कहाएगा determinant हमारा ठीक है तो अगर मैं देखूँ है x rest power 4 minus z rest power 4 के factors क्या होगी? यह देगे x square minus y square common हो जाएगा एक तो है न? कि यह से जाएगा x square minus y square उपर से common ले लिया मैंने x square minus y square common हो जाएगा अब मेरे पास में क्या बची determinant के value दिखते हैं फिर से तो बची मेरे पास में x square plus z square फिर है 1 and then 0 फिर है y square plus z square plus 1 and 0 फिर value कहाएगी z rest power 4 z square 1 and determinant closed अब अगर determinant close होगा तो 1 के लिए अगर मैं open करूँ हाँ तो क्या होगा मैं पास में? 1 के लिए open करने पे value हो जाएगी x square plus z square हमारे पास क्या है? x square minus y square तो हाई सही y square minus z square भी हाई सही और बचा क्या मेरे पास में फिर? बचा यहां से x square plus z square minus y square plus z square तो value हो जाएगी यहां से फिर से हमारे पास में क्या जाएगी? x square minus y square आ जाएगी अरे अच्छा एक मिश्टिक करी मैंने, यहां से हमारा x square plus minus z square का माना है ना, तो यहां पर मैंने x square minus y square कैसे लिख देए, यह मिश्टिक करी है, मैंने यहां पर, इसे में correct कर देता हूँ, तो अगर x square minus z square, ठीक है, तो अब indirectly मेरी यहां पर value कहोगी, x square minus z square, तो इसके सबके factors कर minus y, ठीक है, अब हम पर values पर जाते हैं, तो हम हर एक square का क्या बोलते है, addition करना, subtraction भी करना है, तो अगर मैं यहां से x plus y की value देखूँगा, तो x plus y की value कहाज़ेगी मेरे पास में, सी gamma मेरा add होगा, alpha cancel out होगा, बीटा cancel out होगा, तो यहां से value आज़ेगी मेरे पास में, two times of gamma minus, gamma minus delta, अगर यही मैं x minus y करता तो मेरे पास value कहाती, सी beta और beta add हो जाता, and alpha और alpha add हो, यहां से मेरे पास value कहाती, two times of beta minus alpha थी उस case में, ठीक है, अब यही है, अगर मैं क्या करूँगा, y minus z करता हूँ, तो y minus z में क्या होगा मेरे पास में, see, gamma gamma add हो जाएगा, मेरे पास में, two times of gamma and then alpha, so alpha cancel out हो जाएगा, minus beta और minus beta क्या जाएगा, minus of beta, ऐसी y plus z क्या होगा हमेरे पास में, y plus z is equal to two times of value कहाई, gamma gamma cancel out हो जाएगा, two times of gamma plus alpha, और क्या होगा, minus alpha cancel out हो जाएग, minus beta, beta cancel out हो जाएगा, r जाएगा, minus Las Vegas minus z बचा तो अगर x-z की value कर जाएगी x-z is equal to see x उपर वाला है तो एक बीटा माइनस बीटा कहाँ सब गामा माइनस गामा is two times of क्या जाएगा गामा two times of गामा और माइनस में कहेगा हमारे पास में देखते हैं तो माइनस में बचेगा हमारे पास में आलफा बचेगा क्यों यहां माइनस अलफा यहां पर भी बचेगा माइनस अलफा x-z करने पर तो माइनस अलफा और two bar common आ जाएगा और x-z क्या हो जाएगा x plus z is equal to two times of यहां सब्सक्राइगा प्लस करने पर gamma प्लस करने पर एक बार alpha आ चुका है डिल्टा आ चुका है प्लस करने पर एक बार के gamma आ चुका है यहां पर gamma minus delta फिर यहां पर मैंने जब x y plus z किया तो भी है gamma minus delta अब x plus z पर दिखते हैं तो x plus z पर बी से भी add हो जाएगा तो यहां पर आएगा हमें पर पर बीटा minus delta बीटा minus delta अच्छा है हमने y plus z में मिश्टेक करी है यहां पर कियागा gamma से gamma से cancel out हो रहा है यह alpha minus delta ठीक है y plus z में भी आएगा alpha minus delta बस अब क्या करना है value को put करना है यहां पर हमारे पास में क्या सी value है बीटा minus alpha क्या है अगर मैं plus वाली देखूँँगा तो पहले है gamma minus delta फिर है alpha minus delta और फिर है beta minus delta और अगर minus वाली देखेंगे तो क्या है beta minus alpha alpha minus delta और last में क्या है में पास में gamma minus alpha इस type की terms है तो क्या अगर मैं को इन सब value का product ही तो बताना है ऐसी इन सब values का product है तो क्या होगा 2 raised to power 6 हो जागा कोई 6 times multiply हो रही है which is 64 लेकिन हमें कैसे बताना है हमें जो time है वो है x minus z, y minus z और x minus y तो x minus z, y minus z x minus z, y minus z और x minus y तो इन सब का product करेंगे तो उपर वाली value मिल जाती है हमें क्या into में alpha minus beta see alpha minus beta का है हमारे पास में see यहाँ पर हमारे पास में beta minus alpha लिख होए that's why हमारे बाहर बाहर common रहे तो इसमें लिए तो minus of alpha minus beta फिर है alpha minus gamma alpha minus gamma का है हमारे पास में सी यह रहा, minus of gamma minus alpha है हमारे पास में, फिर से minus होके क्या ज़एगा, plus हो जएगा यह है, ठीक है, यहांसा ज़एगा, gamma minus gamma, एक और बार minus common है हमारे पास में, यह plus हो जएगा, ठीक है, फिर, alpha minus delta, हमारे पास alpha minus delta है, alpha minus delta है, beta minus gamma, तो हमारे पास में gamma minus beta है, सी, gamma minus beta, तो क्या होगा, plus का वापस से minus ho जाएगा फिर beta minus delta, beter minus delta है और gama minus delta है, gamma minus delta ठीक है? तो हमारे पास मैं सारी time है, तो अगर मैं इन सब का product करता हूं तो वापस से हमें जो right hand side है वही मिल जाती है, आपके? तो बस यही तो हमारे product था, इन सब values का product और which is equal to right hand side, okay?